गुड मॉर्निंग क्लास सेवन आज हम लोग पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर फाइव जिसका हेडिंग है जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क, है ना? इसके बारे में हम लोग आज पढ़ने वाले हैं। तो चलते हैं इसके बारे में हम लोग पढ़ते हैं कि कहते हैं जंगलात एक्ट 1878 के तहत हिमालय तराई की जंगली इलाकों में जंगली इलाकों को महफूज करार दे दिया गया था। इसलिए अठारह ही से हिंदुस्तान का पहला कौमी पार्क बनाने की कोशिश भी शुरू हो गई थी, है ना? कहते हैं जिम कॉर्बेट एक बरतानवी शिकारी थे। वह बाद में एक शहर आफाक माहिर माहौलियात की हैसियत से पहचाने गए। बरतानवी हुकूमत ने उन्हें, उन्हीं के मशवरे से यूनाइटेड प्रोविंस यानी हालिया उत्तर प्रदेश को महफूज जंगलात को 1936 में हेली नेशनल पार्क के का नाम दे दिया। सर मैक, सर मेलकम हेली उस वक्त उत्तर प्रदेश के गवर्नर थे। उन्नीस सौ बावन में पार्क का नाम तब्दील करके राम गंगा नेशनल पार्क कर दिया गया, क्योंकि राम गंगा नदी ही उस इलाके के बेशतर हिस्से को सैराब करती हुई गुजरती है। पाँच साल बाद एक बार फिर उसका नाम तब्दील करके जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क रख दिया गया। ये पार्क आज हिंदुस्तान में शेरों की कामयाब तरीन पनाह गाहों में से एक है। हिमालय के दामन कोहेसार में 500 मुरब्बा मील इलाके में फैला हुआ ये पार्क अब उत्तराखंड सूबे की शान है। बुनियादी तौर पर शेरों के लिए मशहूर इस पार्क को जंगली हाथियों, तरह तरह के हिरणों, भालुओं, घड़ियालों, तेंदुओं, लुकलुकों और सफ़ेद बुगलों जैसे जानवरों और परिंदों की मुतासर कुन फहरिस्त पर भी नाज है। उन्नीस सौ तिहत्तर उन्नीस सौ तिहत्तर न सिर्फ पार्क के लिए बल्कि शेरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी एक अहम साल था। उन्नीस सौ बहत्तर में शेरों शेरों की कुल हिंद तादाद मालूम करने के लिए एक जामे सर्वे कराया गया था। उसके फ़ौरन बाद उन्नीस सौ तिहत्तर में शेरों को नापीद होने से बचाने के लिए प्रोजेक्ट टाइगर नाम का एक शानदार प्रोग्राम शुरू किया गया। सर्वे में हैरत अंगेज इंकशाफ हुआ कि सदी की इब्तदा में शेरों की जो तादाद चालीस हज़ार थी, उन्नीस सौ बहत्तर में घटकर महज एक हज़ार आठ सौ सत्ताईस रह गई। एक हज़ार आठ सौ सत्ताईस रह गई। चुनांचे शेरों के शिकार पर मुल्क गीर पाबंदी लगाई गई और कॉर्बेट को इस प्रोजेक्ट के आगाज़ के लिए मुंतखब किया गया ना। वाइल्ड लाइफ के तहफ़्फ़ुज़ के मैदान में हिंदुस्तान ने मुतअद्दिद बार अमेरिका और दीगर ममालिक से मदद तलब की। US US Fish and Wildlife Service ने देहरादून, उत्तराखंड वाक़ Wild Life Institute of India के इश्तराक से कॉर्बेट में इंतज़ाम व इंसराम से मुतल्लिक दो अहम तहकीकी प्रोजेक्ट की प्रोजेक्ट्स की माली मुआवनत की है। पहली तहकीकी प्रोजेक्ट का ताल्लुक उत्तराखंड के दो पार्कों यानी कि कॉर्बेट और राजाजी नेशनल पार्क में सब सब्जी खोर बड़े जानवरों, उनकी पनाहगाहों और इंसानों से उनके ताल्लुकात से था। उन्नीस सौ पंचानवे उन्नीस सौ पंचानवे से 2000 की मीक़ात वाले इस प्रोजेक्ट ने राजाजी और कॉर्बेट को मिलाने वाली जंगलाती गुजरगाह में शिकार, तर्ज हिजरत, हयातियाती दबाव और जानवर और जानवरों नीज़ इंसानों के माबैन तसादुम पर तवज्जो मरकूज़ की। इस मुताले के नताइज ने शेरों और हाथियों की निगरानी करने, क़ुर्ब जवार में आबाद और जंगलों पर मुनहसिर इंसानों को मुतबादिल बस्तियाँ फराहम करने और आइंदा तहक़ीक़ी मुताले के लिए माहौलियात का माहौलियात के नुक़्ते नज़र से अहम मालूमात यकजा करने में बहुत मदद दी है। कहते हैं दूसरा हिंद अमेरिकी इश्तराक मध्य प्रदेश के कॉर्बेट और पन्ना नेशनल पार्क में तफरीही मराकिज़ से मुतअल्लिक था। कहते हैं 2000 से 2005 के प्रोजेक्ट ने अलामात, नुमाइश और तशरीही इमदाद के फ़रोग़ और पार्क के इंतज़ामी अमले की तशरीही सलाहियतों को बेहतर बनाने में सरमायाकारी की। उसने सयाहों के इंतज़ाम को चुस्त दुरुस्त बनाने और मकामी कम्युनिटी को हिफाजत से मुतअल्लिक मसाइल से आगाह कराने में भी अपना बेशबहा तआवुन दिया। U S U S Fish and Wildlife Service ने दोनों मुल्कों के साइंसदानों के प्रोग्राम को तआवुन दिया और दोनों प्रोजेक्टों की तहकीक और बुनियादी साख्त के लिए पब्लिक लॉ 480 के नाम से, यानी पब्लिक लॉ फोर फोर हंड्रेड एट्टी के नाम से मारूफ हिंद अमेरिकी रुपया प्रोग्राम के जरिए दो लाख पचहत्तर हजार डॉलर की माली मुआवनत की। आगे कहते हैं ग़िज़ा और अमन प्रोग्राम के नाम से पहचाने जाने वाली पी एल फोर हंड्रेड एट्टी ने तरक्की पजीर ममालिक में ग़िज़ाई तहफ़्फ़ुज़ को मजबूत करने के लिए अमेरिका के ज़रूरी वसाइल का बेपनाह इस्तेमाल किया। बाद में अनाज की फ़रोख्त से अमेरिका को जो हिंदुस्तानी रुपया हासिल हुआ उसे वाइल्ड लाइफ साइंस टेक्नोलॉजी और तालीमी प्रोजेक्ट पर खर्च किया गया। एक दूसरा प्रोजेक्ट जिसकी माली मुआवनत US Fish and Wildlife ने अपने राइनोसरस और टाइगर कंजर्वेशन फंड है ना, कंजर्व से की, वह सत्रह हजार पांच सौ चौरानवे सत्रह हजार पांच सौ चौरानवे डॉलर पर मबनी fund Wildlife Society of India को दिया गया था ताकि शेरों शेरों की महफूज पनाहगाह कॉर्बेट के बफर जोन में इंसानों और शेरों के माबैन तसादुम का तहकीकी मुताला किया जा सके। 2001 से 2002 में की जाने वाले शेरों की गिनती से मालूम हुआ कि हिंदुस्तान में शेरों की कुल तादाद तीन हजार छह सौ बयालीस है, जिसमें दो सौ इक्यावन उत्तराखंड में है, जहां जिम कॉर्बेट वाक़ है। गुज़िश्ता दो साल के अरसे में Wildlife Institute of India के जरिए कराई गई गिनती के इब्तदाई नताइज हुकूमत हिंद हाल ही में मई 2013 मंजर आम पर लाई। उनके मुताबिक शेरों की तादाद मुतअद्दिद पनाहगाहों में लगातार कम होते जाने के बावजूद कॉर्बेट के आदाद शुमार आदाद शुमार ने राहत का पैगाम सुनाया है। इब्तदाई इत्तलाआत के मुताबिक कॉर्बेट पार्क में शेरों की तादाद अब इत्मीनान बख्श या 112 है। माहिरीन माहौलियात के मुताबिक कॉर्बेट और मध्य प्रदेश की पनाहगाह कान्हा में हिंदुस्तान में शेरों के दो बड़े इलाके हैं। जहाँ तक जिम कॉर्बेट का ताल्लुक है, शेरों की शेरों की एक झलक देखने के लिए सयाह आज भी दूर दूर से यहाँ आते हैं। हर साल तकरीबन सत्तर हज़ार से ज़्यादा सयाह इसे देखने आते हैं। तो आज तक, आज जो हमने पढ़ा ये chapter Jim Corbett national park के बारे में उनके उनके डिटेल्स हमने आज पढ़े हैं ना। अब रह गया कि इनका जो क्वेश्चन आंसर है आपको पीडीएफ के रूप में ज़रूर दी दे दी जाएगी। और फिर आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।